इन दिनों एक बात मुझे बहुत सताता है मैं हर सबा में कहे रहा हूँ महारा समय कि आज हमारे देश के लक्ष क्या है बारत का लक्ष क्या है देश का कोई लक्ष है या बिना लक्ष के हम गुमरा हो गए हम बटक रहें अंदेरे के रास्तों में क्या हो रहा है इस दिश में एक बार प्रति भारती को इस बारे में सुंचने की बहुत सक्त समय आ चुका है यह वक्त है उस समय का हाजादी का जंग एक वक्त था जिन कुर्बानियों के फल हमको मिला लेकिन आज एक और हाजादी की जंग लड़ना चाहिए उस प्रकार का ही एक नया उम्मेंग से एक नया सावेरे का दिशा में पूरे भारत को चलना चाहिए करांटी के मार्क पर इसलिए के आजाद हुए हम भारत 75 साल गुजर गए 75 साल कोई कम समय नहीं होता है दुनिया बर में कहीं देश है जो हमारे सामने ही कहां से कहां पहुँच गए जैसा के सौथ कोरिया है जैपान है सिंगपूर है मलेश्या है हमारे से जियाग्रिफिकली कनेक्टेड है हिमालाई के उस पार में चीन है आज चीन का एक समय में चीन हमसे गरीब थे 1982 तक उसके आज का चैना कहा है और हम कहा है इस बात को हर किसी को सुचना चाहिए चुनाओ आते रहते हैं जाते रहते हैं कोई न कोई जीती जाता है कितने पार्टियों को हमने सपोर्ट किया और महारास्ट जैसे राज में मुझे एक पार्टिय बताईए जिनको आउसर नहीं मिला अधिकार नहीं मिला कांग्रेस तो पूरे 50 साल राज किया उसके बाद में रास्टवादी को भी आपने मोका दिया शिवसेना को आपने मोका दिया भाजपा को भी आपने मुका दिया करना चाहते तो इन में से कोई एक तो करते उल्टा ये कह रहे हैं तेलंगाना के जैसे चोटे से राज में कम समय में नया नवेल राज में किसानों के भलाई के लिए सब कुछ किया जा सकता है मैं मराटी बोल नहीं सकता लेकिन समझ सकता हूँ बालके जी ने अपने बातों में सारे बता दिये चलंगाना में क्या-क्या स्कीम चलता है ये स्कीम चलंगाना में 5-6 साल से जब चल रहा है महारास्टर में क्यों नहीं महारास्टा तो बहुत बड़ा राज है, स्तिर राज है दन्वान राज है, यहां किस चीज की कमी है उल्टा यह कहा जा रहा है कि तिलंगाना का जो भी मामला है वो बूल बुलेया है अगर महारास्टा वो कर दे तो महारास्टा सरकार का दिवाला निकलेगा हाँ जरूर निकलेगा दिवाला मैं भी मानता हूं इस बात का निवाला दिखलेगा नेताओं का और दिवाली होगा किसानों का बिल्कुल दिवाली होगा किसानों का राज का दिवाला नहीं निकालेगा हम कहां से ला रहे पैसे सुभी पूछने लगे हैं आज उल्टा पल्टा कोच्छन पूचने लोगों को गुम्रा करने बाल के जी बता रहे थे तेलंगाना की पार्टी है बयारस तेलंगाना की पार्टी ने ये बयारस बारत बदलने का बारत परिवर्तन का एक मिशन है ये राष्टी ये पार्टी है पर अजीब अजीब सवाल अजीब अजीब बाते करते हैं, हम जब पंडरी धर्शन के लिए जब वहाँ से निकले, कितने लोग क्या-क्या कही रहे आपने अक्बारों में देखा, टीवियों में भी सुना, हाँ आजाए जरूर दर्शन करे लेकिन राजनीति ना करे हम आके दर्शन कर रहे है पंडरीपूर में मेरे फिचे कई पित्रकार पढ़े जै मैंने वहां मुँ नहीं कोला कुछ कहा भी नहीं उनको वो नाराज भी हो गए मुझसे लेकिन मैंने वो उन्यस तली है ख्षेतर है तब वहां मैंने कुछ राजनीति नहीं कहा लेकिन यहाँ जरूर कहूंगा मेरा एक बात है मुझसे समझमन यहाता है अभी अभी हम शुरू हुए महरास्ट में इतना आक्रोष क्यों है इतने सारे पार्टियों में इतनी गबरहाट क्यों है हडबड़ी क्यों है कि इतना आक्रोष कि इतने छोटी पार्टियों के लिए 3-4 चार महीन ही हो गए हम यहाँ शुरू होके कोई पार्टियां में नहीं चोड़ रहा है बासपा एक वक्तव गया है कांग्रेस का एक वक्तव गया है कांग्रेस ने हमको बीजेपी का बीटीम करार दिया बीजेपी ने हमकू कांग्रेस का ये टीम का कराव दिया ये पता नहीं ये टीम कहां से आते हैं हम किसी का टीम नहीं है हम टीम है तो किसानों का, पिछडों का, अलप संक्या का और दलितों का टीम है इस बात से कोई गबरा है नहीं हम अगर टीम है जैसे बालके जी ने कहा पक्का पहली बार हिंदुस्तान में कहीं कहीं लोग कहीं कहीं नारे दिये सिर्फ बियारे सी एकला होता एकी पार्टी है जिन्होंने दिल पाड़के कह दिया के अबकी बार किसान सरकार पहले कोई पार्टी ने इस बात नहीं कहा क्यों नहीं कहा बाई साथ प्रत्षत लोग तो केति किसानी से जुड़े हुए हैं किसान को और कामगार को जोड़ दो तो साथ प्रत्षत से ज्यादा हो गए अब इन लोगों को डर लगा है बैस अब साफ साफ मालूम हो रहा है किस जुड़ रहे बेरेस के साथ तो इसलिए उल्टा सीरे बात करने लगते हैं पर अजीव अजीव कामेंट्स करते हैं मैं आपको साब बताना चाहता हूं यह मत्यलंगाना या महाराष्टत के लिए सीमित पार्टी नहीं है आज के बारत के जितने भी समधान तिसने भी प्रश् चाहिए इसलिए मैं दो चार शब्द बताता हूं आपको बारत में 41 करोड एकरड क्रिशी योग या भूमी है हिंदुस्तान में जिस प्रकार से पानी की उपलब्दी है हमारे पास बरसात होती है इंडिया में एक लाग चालीस हजार टीम सी की आधा तो उसमें बास्विकर को में बैटे हुएं दया कि बारत के हर एकड में अगर सरकार में दम हो केंडरिया राज के सरकारणों का नीती सैह हो तो आए एकड में हिंदुस्तान के भरपूर पानी दिया जा सकता है अब यह आते हैं रस्त में बालकेजी मुझसे कह रहे थे मंगलवार के यह 25-25 ग stickers परूरत से ज्यादा है एक तालीस करोड एकर जो कृशियों के भूमी है बारत में हर एकड को दिया जा सकता है और पीने के लिए भरपूर पानी दिया जा सकता है मैं आउरंगाबाद गया तो वहां बोल रहे हैं चमबाजी नगर उनका नाम बदल दिये ठीक है वहां गये तो कह रहे है आठ दिन में एक बार पानी आता है शोलापुर में भी चार-पांच दिन के बात पानी आता है अकोला कि में कहता हूं साफ कहता हूं भारत के जल नीति जो राष्टी यह जल नीति है उसको पूरा पूरा उठाके बंगाल के काड़ओं डेना चाहिए और नया पासी बनना चाहिए ये भारत का परिवर्तन है प्का चाहिए ये बात देश में हमारे पास नहीं है पानी तो अलग बात है पानी की उपलब्द है पानी को रखते हुए है मुझसे क्यों वंचित है और क्यों वंचित हो जाए अब तक नेता होने गुमरा कर दिया जिनको जो कहना कहे दिया ना पीने का पानी आता है ना शिंचन के लिए पानी आता है दूसरी टोनोबिल में रूस में जो इस पोटन हुआ था उसको लेकर दुनिया बर में तो धूला कर देते हैं दिन में आता ए मैं आता है री तन में पर आ जाए तो तबी नहीं आता है सह्रोय गृफट हवाली और हवा चली तो आई मैं तो नहीं आई हैडो एलिटकल पावर है वो सिर्फ बारिश में जब नदियां बहने लगते हैं प्राजेक्ट बर जाते हैं तब ही कुछ मात्र में मिलता है लेकिन ये की पावर है जो तर्मल पावर है जिसको लेकर कोई विबाद नहीं है और तर्मल पावर चलता है हमारे देश में 301 बिलियन टन का कोईला का उपलब्दी है मैं यहीं बात आपसे विनम्रपूरक प्रातना करता हूं मेरे बात को जरूर चिर्चा में ले आए गाउं में कि जरूरत से ज़्यादा पानी है केसियार ने कहा यह सच है के जूट है चिर्चा कीजिए उसका निकाली है पड़े लोगों को पूछे इरिगेशन हधिकारियों से पूछे बारत में बिजली आप चौंक पड़ोगे आप चौंक जाओगे यह अपके केंद्र सरकार पीचे का केंद्र सरकार राज्यों के सरकार जो गुमरा कर रहे है जो निजी करन कर रहे हो सरा सर गलत है इसलिए मेरे का कोईला उपलब्द है हाइड्रो एलेक्रिकल बिजली सोलार का बिजली और थर्मल बिजली तो कोईला से बनता है तीनों को संतुलित करके अगर देश के लिए दिया जाए पूरे भारत के चोटे-चोटे गाउं से लेकर बड़े-बड़े शेहरों तक चोटे-चोटे उद् और पूरे जगा बिजली परियाप्त देने के लिए देड़ सो साल तक के लिए ये परियाप्त है कोईला ये मेरे आंकड़े नहीं है ये मेरी कलपना नहीं है ये केंद्र सरकार के आंकड़े है कोईला मंत्राले के आंकड़े है इसलिए मैं बार-बार कह रहा हूँ इस बात और हमारे देश में इतना भरपूर कोईला है, जो डेड़ सव साल तक के लिए परियापत है, उसके बावजूद क्यों कोईला आज चेली ऐसा मंगाया जा रहा है, क्यों कोईला आज कही अन्य देशों से मंगाया जा रहा है, इस बात को हमको समझना चाहिए, यह रूट मुद सराज में किसान का आत्मा अच्चा रोज का आठ का साथ का नौ का दस का अंकड़ा में जाता है, क्या यह हमारा किसमत है किसानों का, एकी समधान सुप साफ कर सकता है, यह कि हमारा अगर हम प्रतिग्यां ले ले, सारे किसान चुनाओं के समय इकटे रहे, किसानों को पाटी को कड़ा करे तब जा कि हमारा बिल्कुल समझ्य सुलस्ट सकता है इसमें मुझे कोई शेक नहीं तेलंगान राज में वहाँ लोगों ने तेलंगान राज भी राप्त किया इकटे होके लड़के उसके बाद में किसान सरकार बनाया बाल के जीने सर बता दिया मां क्या क्या दिया जाता है 24 गंटा high quality वाला power free में दिया जाता है इस प्रकार का free में दिया जा सकता है कि आप 50 horse power भी use करो किसान कोई पूछने वाला नहीं है उनको 10 नहीं 15 motor भी लगाऊ उसमें भी कोई पूछता नहीं है किसान को जब free बिजली देते हैं दे देते हैं दिल से दे देते हैं चुनाव के लिए वोटों के लिए नहीं देते हैं वोटों के समय में नहीं दिया हमने ऐसे ही दस हजार रुपए हरेकर को उनके निवेश के लिए दे देते हैं जो लागोडिया आप कहते हो उस प्रकार का किसान का किसी भी प्रकार का मुच दान उगाते हैं तिलंगाना में ज़्यादा हर एक दाना पूरा का पूरा सरकारी करीदता है वहां हमने साथ हजार के ऊपर खरीद केंधर खोले हैं पूरे खिसान अपने गाउं में ही वही कि मैं उनको ना मंडी जाना पड़ता है ना सेटों के बीटों के बास में जाना पड़ता है ना छिट्टी लेके पैसों के लिए घुमना पड़ता है मैं जानता हूं महारास्ता में कैसा कैसा दिया जाता है यह मैं जिस एरिया में खड़ा हूं यह पूरा गन्ना का एरिया है गन्ना के दाम के लिए हर साल क्यों किसानों को लड़ना पड़ता है क्या कमी है क्या दम नहीं है सरकार में इतना भी एक साल में बुला के सुलच इसको सुलच दे हम लड़ाई हैं नहीं लड़ाई हैं बात नहीं है शरत जोशिके जमाने से कितने लड़े हैं लड़े हैं पैस जुगता है उसका दाम नहीं मिलता पैस के दाम के लिए हमारे किसान भाई नाशिक्षे मुंबै तक पधैत्रा करते हैं हजारों के संक्या में उनके पाइर से खून भी निकलता है तब ही सरकार को को एह इसास नहीं गन्य के दाम क्यों नहीं देते कहीं भी नहीं देते गन्य के पैसे कैसे देते तीन मैने में चार मैने में पांच मैने में देते हैं एक बार नहीं आता है ये क्यों इससे कि हम नहीं निकल सकते इस करश्ट से इस मुश्किल से हम नहीं निकल सकते बराबर निकल सकते हैं हम अगर एक जुट हो जाओ किसान का सरकार आ जाए तो उनके सर पर बैठके दिला देगा सब कुछ मिल जाएगा इसमें कोई चमतकार नहीं है इसलिए मेरे प्रार्तना है आप सुब लोगों से किसान जब तक इकत्रित ना हो कुछ नहीं बदलने वाला है पार्टी बदलते रहेंगे अब समझेए आप करनाट रहा हाल में चुना हुआ वहाँ भारती है जनता पार्टी हार गया कांगरेस सरकार आ गया क्या कुछ बदलने वाला है वहाँ पे कुछ नहीं बदलेगा वोही पालसी चलते रहेंगे वोही पुराने ही खताह सुनने पढ़ेंगे इसलिए मेरे प्रात्ना है चुनाओं में पार्टी हां जीतना नहीं है जबसे हमारे बारत में चुनाओं में जनता जीतने का रवयए शुरूह होँगा तब से भारत बदलेगा, जनरता को जीतना चाहिए, जनरता को अपेक्शन जीतना चाहिए, चुनाओ के दूसरे दिन से ही उनका तहत काम होना चाहिए, यो वरी दिन करेगा, किसान मरेगा तो कौं जीरेगा, किसान अगर जिंदा है सुपके ताली में काना आता है किसान अगर खत्म है तो सुपके ताली यां सूख जाएंगे कौन जी सकता है इसलिए मैं आपसे बार-बार भिनन्यत्य करता हूँ किसान का एकत्रित पूरे किसान भाई 종ечение पदार है इसके इलावा भी कईयान कारे कारे कारेक्रम हमारे पास है वो सुब किये जा सकते हैं को गरीब शाधी करता है एक लाग रूपे देते हैं हम लोग विद्यारती बाहर जाना चाहते है 20 लाग रूपे का स्कालर्शिप देते हैं हम लोग जो बाहर देशों में पढ़ने के लिए एच्छे कहीं कलियान कारी होजना है जो दिवियांग लोग है देश में कोई राज नहीं देता सिर्फ तेलंगाना एक ही राज है तीन हजार के उपर देता था तेलंगाना दशाब्दी उत्सों में मैंने अभी अनौन्स किया उनको चार हजार मिलेगा पर मैंने यहां पर पेंशन क्या मिलता है मेरे क्या से कोई 600 रुपे मिलता है तेलंगाना में हम 2000 रुपे पेंशन देते हैं मैं महाराष्ट वास्यों को जो पेंशन दार है उनको कुल कर कहता हूँ महाराष्ट में BRS का सरकार लाओ पूरे किसान के काम भी हो जाएंगे और welfare measures भी आपको पेंशन 2000 मिलेगा बाज़पता मिलेगा किसी का दिवाला नहीं निकलेगा बिल्कुल बाज़पता अराम से दे सकते हैं यह सारे चीज हो जाएंगे सारे चीज संबव है जबके हम हिकत्रित हो दलित वर्ग हमारे देश का एक अंग है उनको हमने पीछे रखा है वो हमारा ही पाप है उस पाप को हमको दोना पड़ेगा कोई अन्या आके नहीं करेगा अमेरिका देश में काले लोगों को गोरे लोगों ने बहुत सताय था बहुत रुलाया था बहुत उनको वंचित किया था लेकिन अमरीका समाज में जागूरती आने के बाद एक ब्लाक मतलब याने काले जाती के रहने वाले बराक उबामा को देश के अध्यक्षी बना देके उनका अपने पाप को दोया है ये भी भारत में चेतना आना चाहिए हमारा दलिद बाई वंचित ना रहे उनके भी है हमारा ही दाइथी बनता है कि यहां के पार्टियां पूरे प्रस्तापित हैा कि इनको क्या डरे समझ में नहीं आता क्यों ऐसकरत Means समझ में यह न항 क्यों हैं उल्टासणलटा बात करने लगते हमारा जो एजंडा है उसे जन्डा पे बात करो जद्सकरण छो ऑ주 के अदिए जो बुत्पूर मुक्यमंत्रिय अपके मुक्यमंत्रिय नांदेड disabled में पहली बार जब मैं हाय था तो उन्होंने कहा किसी याज यूर्जी आपका क्या काम है आपका तो काम स्टिवाइब्स भी या मैं बारत के नागरिक हूँ, कहीं भी जाके काम कर सकता हूँ, मैं यहाँ किसान के उद्धार के लिए आया हूँ, अगर मुझे नहीं चाहते हो, तेलंगाना येजन्डा मक्की का मक्की, शेंबल तक का इंप्लिमेंट करो, मेरा काम कतम मैं मज्य पे चले जाओंगा, महारा किसानों को, हमारे पास कोई ऐसा अभेद नहीं है, पूरे किसान जितने भी है, सत्तर लाग किसानों को, हम रहीत बंदू जो स्कीम है, दस अजार देने वाला, छोटा बड़ा सुप किसानों में देते हैं, कोई बेद बाव नहीं है उसमें, इसी प्रकार का यहाँ भी आना देते हैं, हमारे पास ऐसा नहीं है, पसल को पांच असार एक देते हैं निवेश के लिए, फिर दूसरा पसल के दूसरा दे देते हैं, मुफ्त में पानी देते हैं, मुफ्त में बिजली देते हैं, और हर्दाना उनका करीत है, करीते भी कैसा सीधे उनके बैंक में जाता है, आप लोग प्रसंद हो जाएंगे मेरे बात सुनकर, तलंगाणा में मैंने देखा है, मुख्य मंतीरी बनने के बाद दो साल, किसानों का जो कश्च है, मुश्किल है, मैंने देखा है, उसके बाद में, पूरी तलाटई विवस्ता, हमने बरकास कर दिया है तलंगा नामे तलाटियों का जो काम है आप जानते हैं हमारे भूमी उनके नाम पे लिख दे इनका भूमी उनके नाम पे लिख दे वहां पूरा तलाटिय विवस्ता ही बरकास कर दिया कानून बनाके उनके पेट में नहीं मारा हमने दूसरे नहीं बोलके पोटल लाके सारे जमीन का रिकार्ड हमने डिजिटलाइज कर दिया उसके लिए उस माध्यम से ये सुविधा होता है किसानों को दान करीते हैं किसी के पास पिरने की जूरत नहीं है सीधे किसान के बैंक अकोट में जाता है जो पांच अजार हर फसल के लिए हम दरकास्त नहीं देना है सीधे उनके अकोट में बैंक में चले जाता है ये संभव बात है ये बात जब तेलंगाना में हो रहा है महाराश्चा सरकार क्यों नहीं कर सकता है यही मेरे कोच्चन है यही मेरे सवाल है सिर्फ महाराश्चा ही नहीं मज्यप्रदेश में क्यों नह पूरे अन्य भारत में क्यों नहीं ये संभव होते हुए भी एक राजी में इंदुस्तान के किस्ता में हो रहा है बागी भारत में क्यों नहीं इसलिए मैं आप तमाम लोगों से सुभी लोगों से मैं प्रार्तना करूंगा ये पूरी भारत के किसानों के जंग है उनके प्रत ऊच्शे पंडlot कि इन तीन बार अपने अपके प्यार दिया उनको जिताया अर। उनको मुझू ते इंव गवाण ने वितकर है क्यों गन्हीं धर्शन करवाने को उनको कुई inhalation में उनकमिसे अज्जी के साथ fund कि आप यह फिलोगला घर कॉन इसे ऑजी को पूर slit साथ जो कड़े है पच्चिम महारास्टे के जो दर्वाजा कोले है बाल के दादा उनके पूरा हमारे साथ होगा हमारे आशिरवाद उन पर होगा हम पूर्ण तरिके से उनके साथ होंगे आप सोगुलोग पर साथ दीजिए एक युवा नौजवान क्या चाहिए नौजवान लीडर है नौजवान नेता है उनके काफी बविश है ये मले चुने जाते हैं तो ये मले नहीं रही कि माया अश्वासन देता हूँ इनको मंत्री पर भी मिल सकता है काफी उंचे भी जा सकते हैं आगे चलकर बहुत बड़ी उनकी तरक्य हो सकते है उ उनको बगवान ने जो दिया दिया है उनको कोई काने की कमी नहीं है लेकिन पूरे राज का विकास पंदरपूर का विकास हर चीज का विकास उनके जरिये हो जाएगा ये युवा है मैं इनसे बहुत बड़ा हूँ इसे युवा लगों का मार्क दर्शन में पूरे किसान इ असंबं नहीं है, कोई नहीं होनेवारा कार नहीं है। ये एक बात मैं हैं तुमें कहूंगा, हम जब पल के अपेक्षा करते हैं, पल काही पोदा लगाना चाहिए, कहीं महान सन्तों ने कहें दिया है, कि बोया पेड बबूल का आए कहा से आम, आम का अपेक्षा है तो आम का पोदा लगना चाहिए कांटों का पेड़ लगा के फल का अपेक्षा करें हमको नहीं मिलेगा गाई से दूद लेना है तो गाई को गांस दीजिए घदों को गांस दे दो और गाई को दूद बूचो कहां से मिलेगा हमको हमारे वोट में वो ताकत है वो दम है हम बटे नहीं गए तो बिलकुल हमारा काम बन जाएगा मैं आपके बाई हूँ आपका बेटा हूँ मैं अपने आप में किसान हूँ और मैं गर हूँ करता हूँ फकर करता हूँ बगवान ने मुझे किसान के घर में जर्म दिया किसान के घर से ही मैं पैदाईश हूँ किसान होने का मैं फकर करता हूँ बिल्कुल फकर करता हूँ मुझे फकर है किसान होने के लिए इसलिए मैं कुद किसान में हूँ इसलिए में किसान का दुख दर्द समझ सकता हूं लोग बोलते हैं के मरत वाड़ा के विदर्ब के लोग बोलते है पच्चिम महारास्ट नहीं मिलता है नहीं मिलता ना मुझे सुनने नहीं दे रहा है नहीं मिलता तलाटि रखे के वरकास्ट करे के रखास करना चाहिए जो बरकास्ट करना चाहिए हाथ उटाईए एक बार केमरावाल उधर गुआओ जनता क्या चाहिए वह बता दो पुर दुनिया को ऐसा है कैंद्र सरकार ने अनौन्स कर दिया डिजिटल इंडिया डिजिटल इंडिया सही है महाराश्य के किसानों के लिए सुवीदा क्यों नहीं लाया गाया कीजिए बिल्कुल कीजिए क्यों नहीं कर सकते जब तलंगा न democracy तो आप भी कीजिए इन तलाटेओं के लूट मार से बचा लीजेए किसानों को ये करने वाले बात नहीं करते उल्टा सूल्टा बोले लगते हैं जो करने वाले लेकिन जनता क्या चाहता है अब आपने हाथ उठा के बता दिया सो भी समझ में आ गया कहीं कहीं बाते हैं मेकीन इंडिया बोले बच्चे उड़ाने के पतंगों के मांजा, दीपावली के दिये, दीपावली के पठाके, भोली के रंग ये सारे चेना से हाते. क्या बारत में इतना भी सलयत नहीं है कि ये चीज़यां बन सके? आप सुँचिए इन बातों का, आपके गाउं जाने के बाद सुचिए कि बारत बदलना है नहीं बदलना है जरूर बारत का परिवर्तन ही आज के भारत के समश्याओं का समधान है कोई दूसरा नहीं समधान है पूरे नीतियां बदलना चाहिए पालशियां बदलना चाहिए पार दर्शता होना चाहिए उतके-कल के कहिते हैं कि तलाटी चाहिए कि नई चाहिए उनिश्चिनत है एक दम उसका कोई नहीं बदल सकता बदलने का अधिकार किसान को ही हमने दिया है किसान का अंगूटा याने के बायोमेट्रिक लगके ही किसान का जमीन का वोनर्शिप बदलता है तलंगान राजी में उसका कोई तलाटी नहीं बदल सकता कोई रेविन्यू इंस्पेक्टर नहीं बदल सकता तैसिलदार नहीं बदल सकता डिविजनल आफिसर नहीं बदल सकता कलेक्टर भी नहीं बदल सकता रेवेन्यू सेकरेटरी भी नहीं बदलता रेवेन्यू मंत्री भी नहीं बदलता चीफ सेकरेटरी भी नहीं बदल सकता चीफ मिनिस्टर भी नहीं बदल सकता सिर्फ किसान की जो भूमी है उन पे उनका जो अधिकार है, उनका जो पड़ता है उसको बदलना है तो किसान की बायोमेट्रिक से ही बदलता है ये भी आप अपने गाउं में चर्चा किजिए जब तेलंगा अना में ये सुविदा है उपलब्द किसानों के लिए महारास्टा में क्यों नहीं जो नेता लोग हमको हमारे उपर यह कर रहे हैं टीका टिपनी कर रहे हैं उनसे पूछिए बया केसियार ने कहके गया है आप क्यों नहीं कर रहे है यह बात हमेरे लिए क्यों नहीं ला रहे है तलंगाना का महारास्ट का बाडर है एक हजार किलोमेटर आप कहीं भी जाके पूछ सकते हैं किसी भी गाउं में यहां से तिर्फ चार-पांशो किलोमेटर में तलंगाना पड़ता है बालकेजी से मैं रिक्वेस्ट करता हूं हर तैसील से एक बस या दो बस एक बस में महिला एक बस में फूर्श आ ज देते हैं क्या-क्या कैसा होता है रिजिस्टेशन कैसा होता है तेलंगाना में रिजिस्टेशन करने जाओ दस मिनिट में हो जाता है फिर पट्टा के लिए समय नहीं है उसके बास पांच मिनिट में पट्टा भी हो जाता है वहीं कर वहीं पास्बुक दे देते हैं आपके कापास पाध नहीं देते हर किसान के पास ऐसा पास्पोर्ट होता है उससे भी सुन्दर साा पासmbit would are उनके पास और उनका कभि योग बेजते हैं करींते इंतो पूरा उसी समय website में दिख जाता है किसी में ने यह करीदा उनका बेटा अमेरीका में माँ देख सकता है अमेरिका में भी दुनिया के किसी कोने में है काले वेबसाइट कोल दिख जाएगा हमारे पिता ने दोएकर करीद है ऐसे विए है यहां भी किया जा सकता है हमको बोलने से बजाए यह काम कीजिए न यह काम कर सकते न ताइम है अभी सरकार के पास काफी समय है कर सकते बहुत नहीं करते उसको छोड़के उल्टा सुल्टा बातें करो KCR को कुछ का हो A team का हो B team का हो मैं साब बता देता हूँ पूरे महारास्ट वाश्यों को भारत वाश्यों को BRS किसी का team नहीं है हम अपने आप में party है हम किसानों का team है हम दलितों का team है पिछडों का team है और अलपसंक्यक लोगों का team है पुरा भलाई करने वाला party है ये किसी का B team ये team बनने का हमारा कोई जुरूरत नहीं है 50 करोड जैने के 50 प्रतिशत जैने के 70 करोड आपा दी जब हमारे किसान है अगर किसान BRS के साथ है तो हमारे साथ team हाजाएंगे हम किसी के team क्यों बनेंगे किसान हमारे साथ है अब बताईए किसान हमारे साथ है जंग लड़ेंगे अब की बार दल हो गए आप लोग खाना तयार है जोर से बोई है अब की बार, अब की बार, बगीरत बाल के, जिन्दाबार बोले, बगीरत बाल के, मैं आपको धन्यवाद देता हूँ.